Hi, welcome to Riising Together. आज हम डिस्कस करेंगे apne bachche ko jaldi chalna kaise sikhaye. वीडियो में मैं अपने बेटे के क्लिप्स यूज़ कर रही हूँ। Thank you Faiz. चलें डिटेल में डिस्कस करते हैं वो पांच स्टेप्स। सो, पहला स्टेप है, बच्चा किसी भी सामान को पकड़कर खड़े होने की कोशिश करता है। इस समय आपको अटेंटिव रहना है और उसके आसपास ही रहना है। आप वीडियो में देख सकते हो कि मेरा बेटा खुद ही कोशिश कर रहा है खड़े रहने की इंडिपेंडेंटली। वो खुद ही हाथ छोड़ देगा और देखिए वो खड़ा हो गया। स्टेप थ्री है, बच्चे खुद ही उठने और बैठने की प्रैक्टिस करेंगे, समवॉट लाइक जंपिंग। ऐसा करने से बच्चों के मसल्स स्ट्रांग होते हैं और वॉक करने के लिए प्रिपेयर होते हैं। स्टेप थ्री, बच्चे कुछ सेकंड्स के लिए खड़े हो जाते हैं और वो इंडिपेंडेंटली खड़े भी रहेंगे। प्लीज उनका ध्यान रखें, उनके आसपास रहें और उन्हें प्रोत्साहित करें। स्टेप फोर, क्रूजिंग, यानी सामान की सहायता से एक जगह से दूसरे जगह मूव करना। बच्चे के आसपास जो भी फर्नीचर है प्लीज़ उन्हें चाइल्ड प्रोटेक्ट कर दें। आप देख सकते हो कि काफ़ी कंट्रोल आ गया है मेरे बेटे में और वो आराम से खड़े हो पा रहा है। उसके पोस्चर में काफ़ी सुधार है। फिफ्थ यानी कि फाइनल स्टेप है वॉकिंग विद सपोर्ट। तो हमने हाथ पकड़ के पहले चलाना शुरू किया था, तुरंत ही वॉकर इंट्रोड्यूस ना करें, बच्चे को हाथ पकड़ के और खेलते हुए चलाने की कोशिश करें। ऐसा करने से बेबी भी एंजॉय करेंगे और वॉकिंग के लिए डेफिनेटली प्रोत्साहित होंगे। सो प्लीज़ इसे ज़रूर आप करें।
अभी बेबी साढ़े आठ महीने का है और वो चेयर्स को भी सपोर्ट लेकर खुद को चेयर्स को पुश करते हुए खुद आगे बढ़ रहा था, तो हमने ये भी उसे करने दिया। डेफिनेटली अब तक हमने वॉकर नहीं दिया था इसे। बच्चे इस तरह से भी बहुत अच्छे से खुद के खुद के हाथों को बैलेंस करना सीखते हैं और वॉक करना भी स्टार्ट करते हैं।
एक और तरीका है, आप कपड़े की मदद से बच्चे को चलने में हेल्प करें। ये मेरा पर्सनल फेवरेट है क्योंकि इसमें हाथ प्रॉपरली बैलेंस करना बच्चे सीख जाते हैं। आप देख सकते हो मेरा बेटा कितनी इजीली मूव कर रहा है। आप सब इसे ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है ये आपके बच्चे को भी बहुत हेल्प करेगी उसके फर्स्ट स्टेप लेने में। आप देख सकते हो कि बेबी काफ़ी अच्छे से वॉक कर पा रहा था। तब हमने वॉकर इंट्रोड्यूस किया फाइनली। तब वो साढ़े आठ महीने का हो चुका था। हमने इसे पुश वॉकर दिया है। आप देख सकते हो ये उसका फर्स्ट डे है विथ पुश वॉकर।
यहाँ पे डॉक्टर्स वो वॉकर जिसमें बच्चे को बिठा देते हैं और वो पुश करके चलते रहते हैं, वो एडवाइस नहीं करते हैं। पुश वॉकर बच्चों को तभी इंट्रोड्यूस करें जब वो with support at least cruising कर सकते हैं। प्लीज़ इससे पहले पुश वॉकर इंट्रोड्यूस नहीं करें, ये हेल्प करने से ज़्यादा नुकसान करेंगे। सो प्लीज़ हड़बड़ ना करें, हर बच्चा अलग होता है, उनको अपना समय लेने दें और उसके बाद ही वॉकर्स इंट्रोड्यूस करें। याद रखें कि हम बच्चों को हेल्प करने के लिए हैं। एज अ पेरेंट प्लीज़ एक दूसरे को के बच्चों को कंपेयर ना करें और सही टाइम पे ही वॉकर इंट्रोड्यूस करें। बैठ के चलाने वाले वॉकर्स इसलिए एडवाइजेबल नहीं है क्योंकि वो कमर की जो शेप है उसको सही से ग्रो नहीं होने देते। बच्चे डिफॉर्म्ड वे में बैठ जाते हैं और वो खुद को चलाते हैं उस तरह से। याद रखें, definitely as a human being हम लोग खड़े होके चलने के लिए बने हैं, इसलिए पुश वॉकर डेफिनेटली बेटर होता है कंपेयर टू वो वॉकर्स जो राउंड होते हैं और उसमें बच्चे बैठ कर इधर उधर चलते रहते हैं। पुश वॉकर में और एक और अच्छी बात है कि बहुत कंट्रोल्ड वॉकिंग होती है, क्योंकि हम वेट रख देते हैं उसके सामने, तो वेट की वजह से वो बिल्कुल स्टेबल और बहुत जल्दी जल्दी नहीं भाग सकता, इस इधर उधर दाएं बाएं कहीं भी नहीं भाग सकता, स्ट्रेट डायरेक्शन में चलता है। तो ये बच्चे को बहुत हेल्प करता है। अपने आप ही विद विदाउट वॉकर को पकड़े हुए वहाँ मूव कर जा रहा है। सो हम समझ गए थे कि जल्द ही अब वो इंडिपेंडेंटली चलने वाला है। सो इंडिपेंडेंट स्टेप मेरे बेटे ने साढ़े नौ महीने पे लिए, एग्जैक्टली साढ़े नौ महीने पे। और मैं उस दिन उसे लड़की बनाई थी, इसलिए वो फ्रॉक पहने हुए था और मैं फ़ोटोज़ क्लिक कर रही थी। मैंने, मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं था कि आज वो अपने फर्स्ट स्टेप्स लेगा, बट उसने अपना फर्स्ट स्टेप्स ले लिए इंडिपेंडेंटली और उस दिन के बाद देर वाज नो रिटर्न, उसने वॉक करना शुरू कर दिया। आप ध्यान रखो कि बच्चे जो हैं वो स्टार्टिंग में तीन चार स्टेप्स लेंगे और वो बैठ जाते हैं, तो उसे प्लीज़ सपोर्ट करें और उन्हें अपना टाइम लेने दें। धीरे धीरे करके विद इन अ वीक वो इंडिपेंडेंटली बिल्कुल चलने लग गया।
फ्रेंड्स, आई होप ये वीडियो आपको हेल्प करेगा आपके बच्चे को इंडिपेंडेंटली चलाने में। इसके अलावा आपके पास कोई और यूज़फुल टिप्स हैं तो ज़रूर कमेंट करें, और कोई सवाल या सुझाव है तो भी कमेंट करें। इस वीडियो में दिखाई हुई कोई भी चीज़ स्पॉन्सर्ड नहीं है। फ्रेंड्स, अगर ये आपके किसी जानने वाले फ्रेंड्स या फैमिली को हेल्प कर सकता है तो प्लीज़ शेयर करें, और ये वीडियो पसंद आया है तो please hit the like button और काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को ज़रूर हिट करें ताकि रेगुलर नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। Thank you for watching. Bye bye.